हेलो फ्रेंड्स, ITI Classes के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, पिछली क्लास में हम लोगों ने बात की थी star connection के विषय में, जो आपका चैप्टर चल रहा था पॉलीफेज इलेक्ट्रिक सिस्टम। तो आज की क्लास में हम लोग बात करेंगे आपके delta connection के विषय में कि delta connection क्यों किया जाता है, कैसे किया जाता है और इसकी इंपॉर्टेंस क्या होती है। तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट है आपका delta connection. क्या होता है delta connection और किस प्रकार का होता है, उसके विषय में पहले चर्चा करते हैं। देखिए, पिछली क्लास में हम लोगों ने जो बात की थी वो बात कर रहे थे हम स्टार संयोजन के विषय में, अर्थात star connection के विषय में, जहां हमने कहा था कि आपके पास में तीन तरह की वाइंडिंग होती है। सेम वही तीन तरह की वाइंडिंग आपकी delta connection में भी होती है। वहां हमने कहा था कि delta connection जो आपका star connection होता है, star connection के अंदर छह क्या निकलते हैं आपके, छह सिरे होते हैं। सेम उसी प्रकार से यहां भी तीन वाइंडिंग होगी और तीन वाइंडिंग के छह सिरे होंगे। लेकिन वो जो छह सिरे होंगे उन छह सिरों से मुझे 3 फेज में कन्वर्ट करना है, अर्थात छह जो वायर है मेरी, उन छह वायर को इस प्रकार से संयोजित करना है कि मेरे पास में तीन वायर निकल कर आ जाएं, जो कि मेरी क्या कहलाएंगी, फेज कहलाएंगी, जिसको हम किससे डिनोट करते हैं, आर, वाई और बी से डिनोट करते हैं। तो एक बार एक एग्जांपल के थ्रू समझ लेते हैं कि किस प्रकार की वाइंडिंग इसमें होती है। हम ये कहते हैं कि delta connection के अंदर तीन प्रकार की मेरी क्या है, ये मेरी कॉइल होती है इस प्रकार से, अर्थात तीन प्रकार की क्या है मेरी वाइंडिंग हो गई, एक ये रही, दो ये रही, तीन ये रही। हम ये कह रहे हैं कि तीन वाइंडिंग है, इसका एक सिरा ए है तो एक ए वन है, एक बी है तो दूसरा सिरा बी वन है, और ये आपका सी है तो ये आपका सी वन है। अब ये तीन वायर मेरे पास हैं, तीन वायर के छोर हैं मेरे पास, कितने, छह छोर हैं। अब हमें इनको क्या करना है, संयोजित करना है, अर्थात कनेक्ट करना है एक दूसरे के साथ। लेकिन कनेक्ट इस प्रकार से करना है कि ये क्या बन जाए, एक तो डेल्टा टाइप के कनेक्शन दिखाई दे। अभी डेल्टा का ना मतलब इस प्रकार से, यानी कि एक त्रिभुज की तरह का ये दिखाई देना चाहिए, कनेक्शन इस प्रकार से होने चाहिए। अब हम इसको दो प्रकार से संयोजित कर सकते हैं, एक इधर और एक दूसरा तरीका और है, पहले इसी को कंप्लीट कर लेते हैं। हम ये कहते हैं कि star connection के अंदर क्या करते थे, हम एक साइड के जो सिरे हैं उनको जोड़ देते, या तो वो शुरू के ऊपर वाले सिरे हो सकते थे या फिर वो नीचे वाले हो सकते थे। लेकिन delta connection में क्या होता है, delta connection के अंदर जो तीन मेरी वाइंडिंग है अलग-अलग, इन तीनों वाइंडिंग का एक एक छोर तीनों वाइंडिंग का एक एक छोर दूसरी वाइंडिंग के दूसरे छोर के साथ में कनेक्ट किया जाता है और इस प्रकार से तीन फेज बनाए जाते हैं। देखिए मैं क्या कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि अगर मेरी एक वाइंडिंग ये है तो इसके एक सिरे को दूसरी वाइंडिंग के दूसरे सिरे के साथ में जोड़ दिया जाता है। तो अगर मैं ये कहूं कि भाई एक सिरा मेरा ये है और दूसरा सिरा मेरा दूसरी वाइंडिंग का ये है, तो इन दोनों को एक साथ जोड़ करके एक तार निकाल दी जाती है, ये मेरा एक फेज बन जाता है। अब सेकंड वाले को कैसे करेंगे, सेम उसी प्रकार से अगर मेरी ये दूसरी वाली यानी कि मेरे पास में बी दूसरी वाइंडिंग है, इसके पहले छोर को मैं तीसरी वाइंडिंग के सेकंड छोर के साथ मैं कनेक्ट कर दूं और वहां से भी क्या करूं, एक वायर निकाल दूं, तो ये मेरे पास क्या हो गया, एक फेज मेरा ये हो जाएगा। अब ये और ये तो दोनों जुड़ चुके हैं। अब क्या करना है, इसका अभी एक छोर बाकी है, तो इसके यानी कि तीसरी वाइंडिंग के पहले छोर को क्या करेंगे, इस वाले छोर से, यानी कि देखिए इसके भी दोनों छोर कनेक्ट हो गए, अब इसके भी दोनों हो गए, इसके भी दोनों हो गए, इसके यानी कि पहले छोर को इसके अंतिम छोर के साथ में जोड़ करके क्या है, एक वायर निकाल देते हैं, तो एक फेज मेरा ये बन जाता है। और फेज हम कैसे लिखते हैं, आर वाई और बी इस प्रकार से लिखा जाता है। अगर मैं दूसरे तरीके से कहूं तो मैं इसको ऐसे कह सकता हूं कि सपोज कीजिए मेरे पास में ये वाइंडिंग के छोर हैं, ये मेरी एक वाइंडिंग पहली वाइंडिंग हुई है, दूसरी और ये तीसरी, तो इनको मैं कैसे कनेक्ट करूंगा, इसके पहले को इसके दूसरे से कनेक्ट करके फेज निकाल दूंगा, इसके पहले को इसके दूसरे से करके निकाल दूंगा, और इस वाले को कैसे इस प्रकार से कनेक्ट करके एक फेज निकाल दूंगा। और फेज को हमने नाम दिया है आर वाई बी। आप चाहें तो इस प्रकार से भी इसको संयोजित कर सकते हैं, या फिर दूसरे तरीके से हम इसको कैसे करेंगे यहीं पर देख लेते हैं। हम दूसरे तरीके से क्या करते हैं, ये पहला, दूसरा, इस प्रकार से ये तीन जो है मेरे पास, तो हम क्या करेंगे, इसके पहले छोर को हम इसके साथ में जोड़ के फेज निकाल लेंगे, इस वाले को बी के साथ में निकाल लेंगे, और फिर इसके साथ में इसको निकाल लेते हैं। ठीक है जी, तो हम यहां क्या देख रहे हैं, हम ये कह रहे हैं कि जो पहली वाइंडिंग का पहला सिरा है वो दूसरी वाइंडिंग के दूसरे सिरे के साथ में जोड़ करके फेज बना लेता है, और यही इसी प्रकार का संयोजन जो है वो मेरा डेल्टा संयोजन या फिर delta connection कहलाता है। आप चाहें तो इस प्रकार से कनेक्ट कर लीजिए और चाहे इस प्रकार से कनेक्ट कर लीजिए, आपके फेज आर और वाई और बी ही रहेंगे। delta connection में इस प्रकार का संयोजन किया जाता है।
अब डेल्टा में, अब जो डेल्टा टाइप का कनेक्शन होता है, अब वहां पर जो धारा होती है, जो धारा इसके अंदर बहेगी उसके विषय में बात कर लेते हैं, और जो वोल्टेज इसके विषय में, जो इसके अंदर जो फ्लो होगा वोल्टेज का, उसके विषय में भी एक बार बात करते हैं। हम ये कहते हैं कि भाई अगर मेरे पास में delta connection हो, ये मेरा delta connection है, delta connection के अंदर जो मेरी वाइंडिंग होगी उसके अंदर भी 120 डिग्री का ही फेज का डिफरेंस होना चाहिए। यही हम कहते हैं कि जो 3 Phase का आपका पॉलीफेज होता है उसके अंदर क्या होता है, 120 डिग्री का फेज का अंतर होता है। तो अब delta connection को हम करेंगे कैसे ये देख लेते हैं। हमने कहा कि भाई एक काम करते हैं, एक कनेक्शन इस प्रकार से दिखा लेते हैं, क्योंकि हमने अभी कहा है कि ये जो होता है कैसा होता है, ट्रायंगल की शेप का होता है। ठीक है, तो delta connection में कैसा होता है, ट्रायंगल की शेप का होता है। तो हमने कुंडली को इसी प्रकार से संयोजित कर लिया। करने के बाद में एक पॉइंट यहां से निकाल दिया, एक पॉइंट यहां से निकाल दिया और एक पॉइंट यहां से निकाल दिया। ये जो पॉइंट है मेरे, ये क्या होंगे, फेज कहलाएंगे मेरे। एक फेज ये हुआ, दूसरा फेज ये हो गया और तीसरा फेज ये हो गया। अगर मैं कहूं कि ये मेरा ए वाइंडिंग है तो इसका एक सिरा ए और ए वन, ये ए, ये ए वन, ये कौन सी होगी मेरी बी वाइंडिंग हो गई, इसका एक सिरा क्या, ये बी और ये दूसरा क्या कहलाएगा, बी वन कहलाएगा। और तीसरी वाइंडिंग मेरी ये हो गई आपकी सी और ये कौन सा कहलाएगा, सी वन कहलाएगा। देख लीजिए, हमने ये कहा था कि पहली वाइंडिंग का पहला सिरा दूसरी वाइंडिंग के दूसरे सिरे के साथ में मिलता है, अर्थात ए बी वन के साथ में अटैच होता है। तो हम यहां बिल्कुल देख लीजिए, ए अगर ये है तो ये किसके साथ में कनेक्ट हो रहा है, सेकंड वाइंडिंग के बी के साथ में कनेक्ट होता है। तो इस प्रकार से क्या है, delta connection बन जाते हैं। अब हमने कहा कि भाई इसको एक पॉइंट बनाते हैं, यहां खींच के एक फेज निकाल लेते हैं, इसी प्रकार से एक फेज यहां से निकल जाएगा और इसी प्रकार से एक फेज मेरा कहां से, यहां से निकल जाता है। तो मेरे पास तीन फेज हो जाएंगे। पहला फेज मेरा आर कहलाएगा, दूसरा वाई कहलाएगा और तीसरा फेज मेरा बी फेज कहलाता है। अब हम ये कहते हैं कि भाई इसके अंदर क्या होता है, जैसे स्टार संयोजन की बात करें तो star connection के अंदर क्या होता है, जो हमारी वाइंडिंग्स होती हैं वो वाइंडिंग के सिरे जो होते हैं एक साथ जुड़ करके क्या बनाते हैं, एक सेंट्रल पॉइंट बना देते हैं, जिसको हम स्टार सेंटर या फिर स्टार पॉइंट कहते थे, और वो एक न्यूट्रल फेज कहलाता था, अर्थात न्यूट्रल कहलाता था। लेकिन इस पूरे के पूरे के अंदर वाइंडिंग के कहीं पर भी क्या है, ऐसा कोई भी पॉइंट नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि delta connection के अंदर कोई भी क्या होगा, न्यूट्रल नहीं होगा।
न्यूट्रल नहीं होता है delta connection के अंदर। अब न्यूट्रल जब नहीं है तो न्यूट्रल का काम क्या है? न्यूट्रल का जो काम होता है वो क्या होता है? अर्थिंग का होता है। ठीक है जी, तो वो अर्थिंग का कार्य करता है। अब अगर ये कहूं कि भाई delta connection के अंदर तो न्यूट्रल का पॉइंट ही नहीं है, इसका मतलब ये हुआ कि अर्थिंग भी इसके अंदर पॉसिबल नहीं है, तो अर्थिंग भी क्या होगी, इसके अंदर नहीं होती है। अब एक चीज यहां देखिए, हम ये कहते हैं कि भाई एक कुंडली मेरी हो गई, अर्थात ये मेरी पहली वाइंडिंग है, और एक वाइंडिंग का एक सिरा और दूसरा सिरा, यानी कि एक फेज ये रहा और एक फेज ये रहा, तो जब दो फेज हो जाते हैं तो हमने ये कहा था कि दो फेज के बीच का जो वोल्टेज होता है वो क्या कहलाता है, लाइन वोल्टेज कहलाता है। तो हम ये कहते हैं कि भाई इस पॉइंट का जो ये मेरा निकला है एक फेज, और इसी का सेकंड वाला जो पॉइंट निकला है वो मेरा सेकंड फेज है। तो अगर मैं ये कहूं कि इस कुंडली के अंदर या इस वाइंडिंग के अंदर जो मेरा वोल्टेज होगा वो कितना होगा, अगर मुझे ये कहा जाए तो हम ये कहते हैं कि भाई ये दोनों के दोनों जो पॉइंट हैं ये क्या है मेरे, ये तो दोनों के दोनों मेरे फेज हैं। और हम ये बात जानते हैं कि जब दो फेज होते हैं उनके बीच अगर मुझे वोल्टेज का पता हो तो वो जो मेरी वोल्टेज होती है वो कौन सी वोल्टेज कहलाती है, लाइन वोल्टेज कहलाती है। तो इस प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि भाई इसके अंदर क्या होता है, जब न्यूट्रल नहीं होता है तो उस केस के अंदर इन दोनों पॉइंटों को हम फेज कहते हैं, और इन फेज के बीच में जो वोल्टेज होगी वो लाइन वोल्टेज कहलाती है। अब जब लाइन वोल्टेज आ गई तो फेज वोल्टेज तो है ही नहीं भाई, साफ पता लगता है। देखिए फेज वोल्टेज किसको बोलते हैं, फेज वोल्टेज कहलाती है एक न्यूट्रल और एक फेज के बीच की वोल्टेज। अब चूंकि यहां क्या न्यूट्रल पॉइंट तो था नहीं, जब न्यूट्रल नहीं है तो दो फेज ही हैं, फेज के बीच की वोल्टेज फेज लाइन कहलाती है, वोल्टेज लाइन कहलाती है या लाइन वोल्टेज कहलाती है। तो इसके अंदर यानी कि लाइन वोल्टेज कहिए और या फिर आप कह लीजिए फेज वोल्टेज, दोनों का जो मान होता है वो क्या होता है, बराबर होता है। तो एक पॉइंट तो आपका यहां से क्लियर हो जाता है। जब हम बात करते हैं delta connection की इंपॉर्टेंस की, तो उसके अंदर ये एक पॉइंट है कि आपकी जो लाइन वोल्टेज होती है वो फेज वोल्टेज के बराबर होती है। किस प्रकार के संयोजन में होती है, तो हम कहते हैं कि delta connection जो होते हैं, delta connection के अंदर जो लाइन वोल्टेज होती है वो फेज वोल्टेज के बराबर होती है, क्योंकि फेज वोल्टेज इसमें क्या होती है, होती ही नहीं है। अब चाहे आप यहां इसकी बात कर लीजिए, भाई आप अगर यहां कहें इस कोयल की बात अगर करते हैं तो इस कोयल के अंदर या इस वाइंडिंग के अंदर भी क्या है, न्यूट्रल तो है नहीं, तो दोनों क्या है मेरे फेज हैं, तो यहां भी जो वोल्टेज होगी वो कैसी होगी, लाइन वोल्टेज होती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि delta connection के अंदर क्या होता है, अर्थिंग नहीं होता है। अर्थिंग नहीं होता है तो फेज वोल्टेज नहीं होती है, और फेज वोल्टेज नहीं होती है क्योंकि वहां क्या होती है, लाइन वोल्टेज होती है। तो इसलिए हम ये कह देते हैं कि भाई लाइन वोल्टेज जो होगी वो फेज वोल्टेज के बराबर होगी, क्योंकि वाइंडिंग के अंदर तो फेज ही होगा और वाइंडिंग तो यहां दी गई है, लेकिन वाइंडिंग के अंदर भी कौन सी होगी, वो जो है फेज वोल्टेज ही बहती है। अब बात करते हैं सेकंड पॉइंट की। महत्व की बात करें, साथ ही साथ देखिए इंपॉर्टेंस का भी हमारा जो है खत्म होता जाए कि delta connection की क्या इंपॉर्टेंस है। तो पहली इंपॉर्टेंस आपकी ये हो गई। सेकंड इंपॉर्टेंस ये होती है कि delta connection के अंदर चूंकि ये कैसा होता है, 3 फेज वाला होता है, तो इस पर जो लोड इस पर जो लोड होता है वो कैसा होता है, बैलेंस्ड कंडीशन वाला होता है। अर्थात मैं ये कह सकता हूं कि जो 3 फेज की जो मोटर होगी वो इसके साथ में क्या होगी, कनेक्ट की जा सकती है। इसके अलावा जैसे सिंगल फेज या फिर डबल फेज वाला होता है वो इसके साथ में कनेक्ट नहीं किया जा सकता है, क्योंकि न्यूट्रल फेज गायब होता है। तो न्यूट्रल नहीं होने की वजह से ये सिर्फ और सिर्फ 3 फेज पर ही कार्य करता है, इसको आप सिंगल फेज में कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं। एक आपकी हो गया ये पॉइंट। तीसरा पॉइंट हम ये कहते हैं कि धारा को लेकर के हमने ये कहा कि delta connection के अंदर जो धारा होगी, जो लाइन आपकी धारा होगी ना, जो लाइन धारा होगी वो किसके, फेज धारा के रूट तीन के गुणज के बराबर होती है। जिस प्रकार से हमने कहा था star connection के अंदर हमने बात की थी, star connection में देखिए वोल्टेज और धारा की जो बात की थी बिल्कुल विपरीत थी। वहां क्या था, जो लाइन वोल्टेज थी वो आपकी फेज वोल्टेज से रूट तीन गुना ज्यादा थी, और वहां धारा जो थी यानी कि जो लाइन आपकी धारा थी वो फेज धारा के बराबर थी। यहां बिल्कुल आपका उल्टा हो रहा है। यहां क्या है, लाइन वोल्टेज आपके फेज वोल्टेज के बराबर हो रही है और आपकी लाइन धारा जो है वो फेज धारा के रूट तीन के गुणन के बराबर हो रही है। अब सबसे जरूरी पॉइंट है आपका ये। अब देखते हैं कि ये जो धारा है, लाइन धारा जो है वो आपके फेज धारा के रूट तीन के गुणज के बराबर किस प्रकार से होती है। चलिए हम बात कर रहे थे इंपॉर्टेंस की, तो वहां सबसे पहला जो पॉइंट था हमारा वो ये था कि जो मेरी वोल्टेज होगी, लाइन वोल्टेज, वो मेरी फेज वोल्टेज के क्या होती है, बराबर होती है। ये पहला पॉइंट था हमारा। इसके बारे में हमने अभी बताया कि क्यों ऐसा होता है, क्योंकि न्यूट्रल नहीं होता है। न्यूट्रल ना होने की वजह से फेज के अंदर भी क्या है, लाइन वोल्टेज ही होता है, क्योंकि दोनों फेज के बराबर, दोनों फेज के बीच में क्या आ जाता है, आपका लाइन वोल्टेज हो जाता है। अब सेकंड पॉइंट हमारा था कि सेकंड पॉइंट के अंदर हमने ये कहा कि भाई जो धारा होती है, लाइन धारा जो होती है वो फेज धारा के रूट तीन गुणज के बराबर होती है। अब ये पॉइंट कहाँ से आया है उसके विषय में बात करते हैं। हमने कहा था कि यदि मैं वाइंडिंग इस प्रकार से लूं, इस प्रकार से हमने संयोजित किया था, एक फेज ये रहा, एक फेज ये रहा और एक फेज हमारा ये रहा। हमने इसको आर कहा, इसको वाई कहा और इसको बी कहा। हम ये कहते हैं कि इसके अंदर जो धारा प्रवाहित होगी फेज के अंदर वो कितनी होगी। सपोज कीजिए वो आई धारा है मेरे पास, तो कैसी है, I L, क्योंकि लाइन के अंदर है। अब ये जो धारा है ये यहां आती है इस वाली वाइंडिंग के अंदर और इस वाली वाइंडिंग के अंदर। जब ये धारा इन दोनों वाइंडिंग के अंदर आएगी तो क्या होगी, फेज कहलाएगी, फेज धारा कहलाती है। जब ये लाइन वाली आएगी, जब इधर से आएगी तो ये दो पार्ट में टूट जाएगी, आईपी यानी कि फेज धारा कहलाती है। कुछ धारा इधर चली जाएगी और कुछ धारा इधर चली जाएगी। लेकिन हमेशा याद रखिएगा कि हमेशा जो धारा इनके अंदर प्रवाहित होगी वो कैसी होगी, बराबर नहीं होगी। कभी आप ये सोचे कि आधी इधर चली गई आधी इधर चली गई, जो वैल्यू इधर होगी वो इधर भी होगी, ऐसा नहीं होगा। देखिए हम इसको इस प्रकार से भी कह सकते हैं कि अगर मुझे लाइन फेज का पता करना हो तो मुझे क्या करना पड़ेगा, लाइन धारा को रूट तीन से डिवाइड करना पड़ेगा, क्योंकि एग्जाम पेपर में आपसे हो सकता है कि फेज धारा के बारे में पूछ ले, अगर आपको लाइन धारा दे दी गई तो हम क्या करेंगे, रूट तीन से डिवाइड करके आप उसको बता सकते हैं। तो अब हम ये कहते हैं कि भाई ये जो आपका रूट तीन है, ये रूट तीन आया कहां से है, तो रूट तीन को कैसे लाया गया होगा उसके विषय में बात करते हैं। हम ये कहते हैं कि भाई जब आपने डेल्टा, आप delta connection करते हैं तो कनेक्शन के बाद में जो धारा होती है, तो धारा का जो वेक्टर डायग्राम होता है वो कैसा होता है उसके पर चर्चा करते हैं। हमने कहा कि भाई इस प्रकार से ये मेरे पास में तीन फेज हैं, ये एक फेज मेरा आर हो गया, ये फेज मेरा वाई हो गया, ये मेरा कौन सा हो गया, बी फेज हो गया, क्योंकि मेरे तीन फेज हुए, तीनों फेज ये हैं। अब यदि मैं धारा का वेक्टर डायग्राम बनाता हूं तो वो इस प्रकार से बनता है, जहां हर एक के बीच में कितना है, 120 डिग्री का क्या होगा, फर्क होता है, क्योंकि हमने पहले ही कहा था कि आपका delta connection हो चाहे star connection हो, फेज के बीच में जो अंतर होगा वो कितना होगा, 120 डिग्री का होता है। तो हम कह रहे हैं कि ये जो है मेरे क्या है, ये फेज धारा है। किसकी? ये फेज धारा है आपके आर फेज की, ये हो गया मेरे वाई फेज की फेज धारा, और ये हो जाती है मेरे किसकी, बी फेज की फेज धारा, अर्थात फेज के अंदर कितना करंट बह रहा है। अब हमने ये कहा कि भाई 120 डिग्री का फर्क है। हम ये कहते हैं कि जब एसी की बात करते हैं तो एसी के अंदर क्या होता है, एसी के अंदर जो आपकी फ्रीक्वेंसी होती है वो कुछ इस प्रकार से होती है, अर्थात धारा और वोल्टेज जो है कैसी होती हैं, अपने मैक्सिमम पॉइंट को प्राप्त करती हैं, एक बार पॉजिटिव में और एक बार निगेटिव में। हमने ये कहा कि भाई एक काम करते हैं कि यदि ये धारा वाई फेज की है, पॉजिटिव में है, तो ये निगेटिव में भी तो जाएगी। जब ये निगेटिव में जाएगी तो ये इस प्रकार से पीछे की ओर जाएगी। चाहे तो आप इसका ले लीजिए, चाहे इसके अपोजिट आप ले लीजिए, चाहे इस वाले फेज के अपोजिट आप ले लीजिए, चाहे इसके अपोजिट ले लीजिए, किसी भी फेज के अपोजिट जब आप लेते हैं तो वो उसका कैसा है, निगेटिव पॉइंट, अर्थात मैक्सिमम निगेटिव पॉइंट कहलाता है। जब आप इस फेज का यानी कि इस लाइन फेज का अपोजिट करते हैं, इस धारा को, इस रेखा को पीछे मिलाते हैं, तो ये जो पूरा का पूरा कोण जो आपका 120 डिग्री का था दो पार्ट में टूट जाएगा, एक 60 में और दूसरा भी 60 डिग्री में, इस प्रकार से। अब ये जो पॉइंट है ये कौन सा पॉइंट है, वाई, वाई फेज का ही पॉइंट है, लेकिन कैसा है, निगेटिव होगा, यानी कि ये कैसा है, वाई निगेटिव फेज है, क्योंकि ये आपका पॉजिटिव फेज है जो कि हम यहां शो कर रहे हैं वेव डायग्राम के अंदर। इसी प्रकार से आपका एक ये निगेटिव हो गया। अब हम ये कहते हैं कि भाई जब लाइन जो फेज होता है, लाइन अर्थात लाइन जो आपका करंट होता है वो कहां होता है, जब दो आपके दो फेज करंट के बीच का करंट क्या कहलाता है आपका, लाइन करंट कहलाता है। यही होता है जी हाँ, बिल्कुल यही है। अब हमने इस रेखा को पीछे खींच दिया तो हमने ये कहा कि भाई एक फेज मेरा ये हो गया और दूसरा फेज मेरा ये हो जाता है, जो एक पॉजिटिव और एक निगेटिव होता है। तो मेरा जो रिजल्टेंट होगा वो कहां होगा, इस निगेटिव और इस वाले पॉजिटिव के कहां होगा, बीच में कहीं ना कहीं होना चाहिए, इस प्रकार से। यानी कि इस वाले फेज के और इस वाले फेज दोनों के बीच में कहीं ना कहीं मेरा रिजल्टेंट होगा, जो कि मेरा क्या कहलाएगा, लाइन करंट कहलाता है। क्योंकि ये क्या है, ये भी मेरा फेज करंट है लेकिन माइनस में है, और ये भी मेरा क्या है, फेज करंट है। तो दोनों फेज करंट के बीच में कौन आ जाएगा, लाइन करंट आ जाता है दोनों के बीच में। अब चूंकि ये 60 डिग्री का था पूरा का पूरा, अब फिर से ये दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा, एक थर्टी ये बन जाएगा थर्टी डिग्री का और एक थर्टी डिग्री का ये बन जाएगा। यदि आपने पिछली क्लास देखी होगी तो वहां हमने क्या किया था, वहां पर भी सेम यही प्रोसेस था, वहां वोल्टेज की बात हो रही थी और यहां सिर्फ किसकी, धारा की बात हो रही है। वहां भी हमने एक बात कही थी कि जब थीटा की बात होती है, जब धारा और वोल्टेज का जो ग्राफ होता है अगर उसके बीच में थीटा की वैल्यू दी जाती है तो वहां थीटा की वैल्यू को ज्ञात करने के लिए हमेशा कोस थीटा से उसकी वैल्यू निकाल लेते हैं। तो अगर मैं ये कहूं कि भाई मैं इसको इस प्रकार से क्या कर दूं, यहां मिला दूं और इसको भी इस प्रकार से मिला दूं, तो ये मेरे पास में किस प्रकार की आकृति आ जाती है, एक समांतर चतुर्भुज की एक आकृति आ जाती है। तो अगर मुझे यहां से थीटा की वैल्यू यानी कि मेरा जो रिजल्टेंट निकला है, ये रिजल्टेंट कौन सा है, आप इसको क्या कहेंगे, लाइन धारा कहेंगे भाई, ये तो कह सकते हैं ना, या तो आप इसको I L कह दीजिए या फिर आप इसको क्या बोलेंगे भाई, आर फेज हो गया और दूसरा कौन सा हो गया, ये वाई हो गया। अर्थात एक फेज are है, एक फेज वाई है और दोनों के बीच की जो धारा है वो क्या कहलाती है, लाइन फेज कहलाती है, चाहे आप ये कहिए चाहे ये कहिए। अब जब मुझे इसका यानी कि मुझे रिजल्टेंट की वैल्यू का पता करना है तो या तो मैं समांतर चतुर्भुज का फॉर्मूला यूज करूं या फिर मैं एक दूसरा फॉर्मूला जो हम यूज करते हैं वो यूज करते हैं कि जो टोटल धारा होगी वो क्या होगी, जो मेरी लाइन धारा होगी, जो लाइन धारा होगी वो मेरी जो बाकी की जो फेज धाराएं हैं उनके सदिश योग के बराबर होती है। तो क्या मैं ये कह दूं कि इस प्रकार से होंगी, ये क्या है, ये है आपकी जो सदिश सदिश राशियां हैं आपकी धाराओं की। तो जो लाइन आपकी धारा है वो फेज धारा के सदिश योग के बराबर होती है। और हमने कहा था जब थीटा की वैल्यू होती है तो थीटा की वैल्यू को हम कैसे लगाते हैं, I L कह लीजिए या फिर I R Y कहिए। यहां I R Y बराबर किसके, I P तो रहेगा ही आपका, तो I P cos theta plus I P cos theta. Cos theta आपको मालूम है, कोस थीटा की वैल्यू आपको 30 दी है, तो I P into cos theta का मान यानी कि रूट तीन बटे दो प्लस फेज धारा और इंटू रूट तीन बटे दो, और ये बराबर किसके होता है, I R Y. और चूंकि दोनों के दोनों फेज हैं और उनके बीच की जो धारा है वो लाइन धारा कहलाती है, तो मैं इसको I L में कन्वर्ट कर दूंगा। रूट तीन बटे दो को जब रूट तीन बटे दो में जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, रूट तीन हो जाता है। आप देख लीजिएगा सॉल्व करके, ये आपको मिल जाएगा। तो ये बात हमारी यहां सिद्ध हो जाती है कि किस प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि जो मेरा लाइन धारा है वो फेज धारा के रूट तीन गुणन के बराबर होती है। तो वो इस प्रकार से आप सिद्ध कर सकते हैं। एग्जाम पेपर में आपसे कई बार इस तरह से पूछा गया है, इस प्रकार से भी आपको जो है घुमा फिरा के दे देगा और आपसे जो है लाइन धारा देने के बाद में आपसे फेज धारा के मान पूछ लेगा। तो हमें क्या करना है, रूट तीन से उसको डिवाइड करके आप उसकी वैल्यू को निकाल सकते हैं। अब और क्या क्या इसके बेनिफिट्स हैं वो देख लेते हैं एक बार। तीसरा, हमने ये कहा था कि इसके अंदर जो 3 फेज होते हैं, जो 3 फेज मोटर्स होते हैं या जनरेटर्स होते हैं, वही आप क्या कर सकते हैं, वही इसके द्वारा यानी कि delta connection के अंदर उन्हीं को ही क्या किया जाता है, यूज किया जा सकता है। इसके अलावा आप सिंगल फेज में इसको कन्वर्ट नहीं कर सकते क्योंकि सिंगल फेज के लिए हमें न्यूट्रल की जरूरत होती है और delta connection के अंदर न्यूट्रल फेज नहीं होता है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, एक और बात है, यदि मैं ये कहूं कि पूरे के पूरे delta connection के अंदर मेरा कितना प्रतिरोध है, अगर मुझे प्रतिरोध ज्ञात करना हो पूरे के पूरे delta connection का, तो वो हम कैसे करते हैं, वो हम कैसे करेंगे, वो हम इस प्रकार से करते हैं कि दो बटा तीन गुणा आर कर देते हैं। जब बात delta connection की हो रही हो और delta connection के अंदर आपको बोला जाए कि पूरे के पूरे डेल्टा के अंदर कितना प्रतिरोध है, तो आप दो बटा तीन इंटू आर, आर आपको पता ही है, आर है प्रतिरोध यानी कि रेसिस्टेंस, उसको दो तिहाई कर दीजिए, आपको उसकी वैल्यू पता चल जाती है। लेकिन अगर कहें कि भाई जो हमने इससे पहले आपका पढ़ा था star connection पढ़ा था, तो star connection के अंदर अगर मैं कहूं कि star connection के अंदर कितना होगा टोटल प्रतिरोध, तो वो प्रतिरोध कितना हो जाता है, रूट तीन गुणा आर हो जाता है। देखिए पिछले वाला जो आपकी क्लास थी इस, यानी कि star connection में हमने इस पॉइंट को नहीं बताया था, इसीलिए मैं यहां बता रहा हूं कि star connection के अंदर यदि मुझे पूरा का पूरा प्रतिरोध निकालना होता है तो मैं क्या करता हूं, रूट तीन से प्रतिरोध को गुणा कर देता हूं, पूरे star connection का प्रतिरोध निकल जाता है। और delta connection के अंदर दो तिहाई से गुणा कर देते हैं तो पता चल जाता है। अगर वो कहे कि भाई आपका star connection के अंदर एक नहीं दो, यानी कि आपके पूरे के पूरे के ना बोल करके एक या दो का कह दे, तो आप क्या कर देंगे, टू इंटू आर कर सकते हैं। ठीक है, तो एक का भी आप आराम से ज्ञात कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास में कि जो आपका delta connection होता है उसके अंदर पावर का जो कंजम्पशन होता है वो कितना होता है। देखिए हमने star connection में भी बात की थी कि star connection के अंदर यदि एक वाइंडिंग खराब हो जाए या खोल दी जाए तो उससे क्या फर्क पड़ेगा। उससे जो पावर कंजम्पशन होती थी star connection के अंदर वो क्या थी, आधी हो जाती थी। डायरेक्ट कैसी हो जाती है, वन बाई टू हो जाती थी।
ठीक है, वहां आधी हो जाती थी। कहां? star connection के अंदर यदि एक वाइंडिंग को खोल दिया जाए या खराब हो जाए, लेकिन यहां इस केस में क्या होती है, एक बटा तीन हो जाती है। टोटल पावर कंजम्पशन एक तिहाई हो जाती है यदि एक वाइंडिंग को क्या कर दिया जाए, खोल दिया जाता है। तो ये थे इसके कुछ मेन मेन से पॉइंट जो कि बताते हैं कि delta connection जो होता है उसकी क्या इंपॉर्टेंस होती है, कहां delta connection को इस्तेमाल किया जाता है। तो होता तो क्या कह रहे हैं हम, डिस्ट्रीब्यूशन। तो जो डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर होता है उसकी जो प्राइमरी वाइंडिंग होती है वो किसमें होती है, आपके delta connection के थ्रू संयोजित की जाती है। और जो आपकी सेकेंडरी वाइंडिंग होती है <laughs> सेकेंडरी वाइंडिंग को स्टार संयोजन में बांध करके, यानी कि इस प्रकार से संयोजित किया जाता है कि सेकेंडरी वाइंडिंग कैसी होती है आपकी star connection में बंधी होती है। उसकी वजह क्या है कि delta connection जो होता है, delta connection के अंदर जो आपकी वोल्टेज वाला मैटर है, ये ये जो लाइन वोल्टेज होती है ये आपके फेज वोल्टेज के बराबर होती है। इसी वजह से delta connection के अंदर क्या होता है, ट्रांसफार्मर को पूरा पूरा वोल्टेज मिल जाता है, यानी कि अधिक से अधिक वोल्टेज जो है आपका प्राप्त होता है। इसीलिए हम लोग जो है ट्रांसफार्मर के अंदर जो प्राइमरी वाइंडिंग करते हैं वो कौन सी करते हैं, delta connection वाली करते हैं, ताकि ज्यादा से ज्यादा वोल्टेज प्राप्त हो सके। तो फ्रेंड्स आज की क्लास में सिर्फ इतना ही। अगली क्लास में हम लोग जो बात करेंगे वो बात करेंगे आपके star connection और delta connection के बीच में क्या मेन मेन डिफरेंस होता है, और साथ ही साथ बात करेंगे आपके पावर के विषय में, अर्थात अगर स्टार संयोजन है तो पावर किस प्रकार से निकाली जाती है, या फिर जो delta connection होता है उसके अंदर पावर ज्ञात करने का कौन सा फॉर्मूला हम लोग यूज करते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।